प्रभुपात के गुरु ने दिया उनको एक महात्मूर संदेश प्रभुपात के गुरु ने दिया उनको एक महात्मूर संदेश गरंतों के रुप में लिखो बगवान श्री कृष्णा के उदेश शीला प्रभुपात में लगा दिया गरंतों कामबार ये पुस्तक ही कर सकती है बजीवों का उधार अगर शीला प्रभुपात को जीवित रखना है तो अंतिम सांस का पुस्तक वित्वन करना है अभी ये पुस्तक कौन कौन सी है मैं आपको भी बताती हूं अगर आप चाते हैं छूच जय संसार का आओ गमन तो फिर मेरा सुझाव है एक पुस्तक है पुनर आओमन माप्रभु का चाते हैं अगर आप चाते हैं अगर आप चाते हैं अम्रत भागवतम और भागवत गीता यथा रूप के क्या कहने ये तो है मुख्याइस कौन के दो अद्बूत गहने हैं संसार भर के दर्शन और विग्यानिकों की करतेगी चुटी जो पढ़ लेगा पुनर दर्शन, पुनर उत्तर और हरे कृष्ण चुनोती बड़ी विचित्र पुस्तक श्री उपदेश अम्रत और अनपम उपहार सब को पढ़ना चाहिए क्योंकि ये गोरिया कंट का हार माया बढ़ नहीं सकती कभी उस भक्त की ओर जो नियल्थनर पढ़ता रहेगा बवान शी कृष्ण और कृष्ण की ओर अगर कोई चाहिए अलग-अलग युगों में तरखी आंके खोल कर रख देगी योपत और सर्व उत्तम पदती ऑफे बावन अम्राभ के प्राप्ति और आत्म है ृत्मा श की जत्राइब का विग्यान् फ्रीलव asking शेल्ब्रों ने बढ़ दिए इसमें संपूर्शास्तों का विड्राद कृष्ण प्रलात महहराज के उप्देश और अस्राज healthy printing प्रलात महहराज इसी जनम में करवा देगी कृष्ण बावनाम्रत के भिंदू आत्मा की कोज और इशोपनिशित भागवत का प्रकाश उबार दे बहुसागर से छुड़ा दे जनम की फांस राजविद्या ग्यान का राज़ा और जनम मृतिव से परे अन्या लोगों की सुगम यात्रा और जीवन का सूत्र जीवन क्रिप्या सब वित्रन करें ये हैं हमारे प्रभुपात का निवेदन इसमें प्रभुपात जी की साही पुस्तर के आ जाती है शीला प्रभुपात में हर सेवा को मान बता है लेकिन हम देखे तो उन्होंने ग्रत बाटने पर ज्यादा जोर दिया है क्यों जोर दिया है क्योंकि ये तमाँ पुस्तर को देखते हैं तो हम भगवान के विग्रा को देखते हैं अगर किसी के पास विग्रा नहीं है तो इन पुस्तर को भोग लगाए मंगराठी करें फूल चरहें शीला प्रभुपात हाथ पगड़ लेते हैं उस विग्ति का और जनम रिटिव को पाढ़ करना देते हैं शीला प्रभुपात के ग्रंटाइम बं की तरह है जो पूरा शरीत को सलामत रहता है लेकिन सिर बाल विर जाते हैं शीलघ प्रभुपात के गरन्तोंने पूरे संसार में कंग्रमती लाई है। अगर आप किछी को पुस्तक देते हैं, तो आप शीलघ प्रभुपात जी का रिदे देते हैं। आप भी गरन्तों को पढ़िये और इससे बाटिए। जैसे मैं भी अभी शिलोक पढ़ रही हूँ और कुछ शिलोक आपको सुनाती हूँ अजया पहला दर्मक्षेत्र कुलुक्षेत्र के सैने निरक्षय दृत राष्ट वाचा दर्मक्षेत्र कुलुक्षेत्र समवेता युद्सवह मामका पांडवास चैव किम पुर्वत संजया तृत राष्ट ने कहा हे संजय धर्मक्षेत्र कुलुक्षेत्र में कत्रु है मेरे तता पांड़े के पुत्रों ने क्या कहा अजया दूसरा बगवादीता का सार्शिलोग नंबर साथ्वा कारपण्य दोश्यो उपत्ता सवाबा प्रिच्छामी द्वंदर्म समोळ चेता अपना करता भी अभूल गया हूं और अपना सारा धैरे खोच कम ऐसी अवस्ता में मैं आपसे पूछ रहा हूं जो मेरे इस्ट्रीश करों उसे निश्च ग्रूप से बताएं अब मैं आपका शिश्य हूं और आपका शर्णागत हुँ पिरप्या मुझे उपदेश दे अज अजया दूसर श्लोक नमबर 11 श्री भगवान वाचा अशोग चानर्व शोग चास्क्रम प्रग्यावादां श्वाश से गठासून गठासून श्रा नानु शोचन ती पंडित हुआ श्री भगवान ने कहा तुप पाणिती पूर्वचन कहते वे उनके लिए शोकर जो शो करते हैं अजया दूसर श्लोक नमबर 12 ना तू एवे जातु ना संग्ना व्यजनादिका ना चाईवा नबर वे श्रीं हमा सर्वे वयमत परण ऐसा कभी नहीं हुआ के मैं नोरहां या तुम न रहों अथवा ये समश राजा न रहों और ना ऐसा है कि बविश्या में हम लो देहेकुमारं यवनम जर्ण तथा देहां अंतर प्राप्तिर्ग धीरस्तत्र नमयती। जिस प्रकार शहीतारी आत्मा इस्वर्टमान शरीप से बाली अवस्ता से धर्वनावस्तां और फिर व्रत्दा अवस्ता में नियंत्रन अग्रसत होता है। इसी प्रकाव अर्मृतियों होने पर आत्मा धुस्ते शरी में चला जाता है। दीव्यक्ति ऐसे परिवर्दत से मोगों को प्राप नहीं होता। तन्यवाद हरी कृष्णा। जानवी के लिए एक दफ़ा बहुत जोर दाता है। बहुत अच्छा जाता है। बहुत अच्छा उने प्रभुपाजी के लिए और प्रभुपाजी के जो मन की बात है। तन्यवाद बाता है। झाल झाल